Hello people, I hope you're doing wonderful, wonderful, wonderful. So I'm here to talk about the opt-out facility जो कि इंस्टीट्यूट ने एक्सटेंड की है। जैसे इंस्टीट्यूट ने opt out facility extend कर दी कि आप कोई भी व्यक्ति बिना किसी रीजन के दिए, पहले इंस्टीट्यूट ने कहा था कि you have to give certain reports के आपको या आपके इमीडिएट रिलेटिव को कोविड हुआ है तो ही आप opt out कर सकते हैं। And institute today came up with notification that now you can opt out without giving any reason as such, कि आपको ऐसे रिपोर्ट वगैरह साथ में देने की आवश्यकता नहीं है। यहां पर मेरे आने की जरूरत इसलिए पड़ती है because what a student normally thinks, the problem is कि आप लोगों को जैसे ही एक ऑप्शन मिलता है ना opt out का, then what do you think is opt out, opt opt out कर लेते हैं। तो इस कारण से हम here that whether you should opt out और not. And कैसा है, then a lot of students were messaging कि सर अभी ऑप्शन है तो opt out कर लेंगे। तो मेरा क्या कहना है, एक बात को एकदम सिंपल तरीके से समझिए, एकदम सिंपल तरीके से। अगर आप बच्चे एग्जाम देने वाले थे, if at all you were supposed to write the examination and just because institute has given you this opt out scheme and now you're thinking of opting out and writing it in June, then you are really stupid. Then you are really stupid. मेरी बात को समझना अच्छे से। अगर आप हेल्थ रीजन से, अगर आपका रीजन ये है कि कोविड चल रहा है, मेरे को नहीं जाना है, मुझे वो रिस्क लगता है एग्जाम सेंटर पे जाने का कि मैं वहां जाऊंगा, वहां से आके मैं मेरी फैमिली को कुछ स्प्रेड कर दूंगा, अगर आपको हेल्थ रीजन है, अगर आपके दिमाग में कोई हेल्थ रीजन है, कोविड is the reason कि इस कारण से मैं एग्जाम नहीं देना चाहता हूं, it is fine, very much fine with me. आप एग्जाम से opt out करना चाहते हैं, opt out कर सकते हैं if health is the reason. But अगर आप बच्चे का रीजन ऐसा है कि अभी तक तो वो एग्जाम की तैयारी कर रहा था कि हाँ दे दूंगा, क्योंकि opt out का ऑप्शन नहीं था, अब उसको लग रहा है यार opt out का ऑप्शन है तो नहीं देता हूं, मतलब Covid is not the reason probably. Here you just feel, if at all you feel कि मेरी प्रिपरेशन नहीं हुई है, मेरी प्रिपरेशन नहीं हुई है एंड यार मैं फॉर एग्जांपल एक ग्रुप दे रहा था अभी, मैं दिसंबर में बोथ ग्रुप दे, मैं दिसंबर में एक ग्रुप दे रहा था, मैं जून में बोथ ग्रुप दे दूंगा। या प्रोफेशनल के बच्चे हैं कि हम दो ग्रुप दे रहे थे, हम अगले जून में तीनों ग्रुप दे देंगे। अगर आपकी ये मानसिकता है तो this is a very wrong mindset. मेरी बात को समझना, trust me, I have seen thousands of students, हर बच्चा even A I R one जो है उसको एग्जाम के एक दिन पहले ये लगता है कि यार मुझे अगर दो दिन और मिल जाते ना तो मजा आ जाता, मुझे अगर एक हफ्ता और मिल जाता ना तो मजा आ जाता, मुझे अगर थोड़े दिन और मिल जाते ना तो मजा आ जाता। सो, अगर इंस्टीट्यूट हमेशा opt out का ऑप्शन रखेगी ना तो हमेशा बच्चे opt out करेंगे। Are you understanding? ये तो इस बार सर्कमस्टांसेस अलग है, अदरवाइज नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में भी अगर लास्ट मोमेंट तक opt out का ऑप्शन दिया तो बच्चे opt out करेंगे, because बच्चों को कहते हैं उनको हमेशा ये लगेगा लास्ट मोमेंट तक जाते हुए कि यार शायद हमारी प्रिपरेशन अच्छी नहीं हुई है, नहीं हमारी प्रिपरेशन सही नहीं हुई है, तो we want to opt out. Trust me on that note, you will always have that feeling. So if at all that is somewhere driving your decision कि यार मैं अगली बार दे दूंगा अच्छे से दे दूंगा, मैं अगली बार दे दूंगी और अच्छे से पढ़ के दे दूंगी, so do not opt out. But again मैं बड़ा क्लियरली कह रहा हूं इस चीज को, इस चीज के मुझे कोई बवाल नहीं चाहिए, मैं क्लियरली कह रहा हूं कि अगर आप बच्चों का किसी का भी हेल्थ इशू है या हेल्थ कंसर्न है कि मैं वहां सेंटर पे जाऊंगा तो मुझे हो जाएगा, और फिर मैं मेरे घर पे लेकर आ जाऊँगा, सबको हो जाएगा। आपको ये डर है और आप नहीं दे रहे हो, it is very much fine, I respect that thought, चलेगा। बट अगर बेटा जी आप सिर्फ इस कारण से नहीं दे रहे हो कि मैं, अ, जून में दे दूँगा, जून में दे दूँगी, अच्छे से पढ़ के दे दूँगी, मैं दूसरे ग्रुप्स के साथ क्लब करके दे दूँगी, तो ये गलती मत करो, ये गलती मत करो। प्रेपरेशन जो है वो आपकी जो हुई है उसे बेस्ट प्रेपरेशन मानो and just give your best. थोड़े दिन पहले भी मैं आया था और मैंने आपको समझाने की कोशिश की थी, just tell yourself daily, miracles happen every day, miracles happen every day. So just trust yourself, just trust yourself, have some faith on yourself and write the examination. Now trust me, I'm not here to motivate you to write the examination. आप समझ रहे हो, मैं यहाँ पे आपको मोटिवेट करने के लिए नहीं आया हूँ कि एग्जाम दो, नहीं बेटा जी। लेकिन अगर आप सिर्फ इस कारण से एग्जाम से opt आउट करने का सोच रहे हैं जस्ट because preparation में आपको लगता है कमी है, तो opt आउट मत करो, तो opt आउट मत करो। इस रीजन से opt आउट करना बेवकूफी है, इस रीजन से opt आउट करना बेवकूफी है। एकदम सिंपल है। हेल्थ इश्यूज लगता है आपको, कोविड के कारण डर है, opt आउट किया, फेयर इनफ ना, because उसी कारण से तो opt आउट फैसिलिटी दी गई है। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं यार मैं तो और कुछ दूसरे कारण से मैं अगली बार दे सकता हूं, दे सकती हूं, don't opt out, don't opt out, you will regret it. As I always say buddy, miracles happen every day यार, कुछ भी हो सकता है। आप बस अपने ऊपर भरोसा रखो, अपनी प्रेपरेशन पे भरोसा रखो और हंड्रेड परसेंट फोकस से जाके एग्जाम देकर आओ। आप समझो, हमारा जो मन है ना, ये बहुत ही चंचल है और हमें समझ भी नहीं आता है कि हमारा यह मन, हमारा दिमाग हमें कंट्रोल कर रहा है। अभी कैसा है, एक बच्चे को दो रास्ते दिख रहे हैं। एक रास्ता दिख रहा है कि यार ये दो तीन दिन बाद मेरे एग्जाम होंगे, पढ़ना है पढ़ना है पढ़ना है। तभी उस बीच एक रास्ता दिखता है कि यार मैं opt आउट कर लूँगा तो छह महीने बाद एग्जाम है। एकदम से माइंड रिलीव हो जाता है, अरे यार अगर वो वाला रास्ता ले लिया तो कितना आराम से जाएँगे, अगर वो वाला रास्ता ले लिया तो कितने मस्ती से सफर हो जाएगा, कोई परेशानी नहीं होगी आराम से, ये जो इतना ट्रबल है, टेंशन हो रहा है दिमाग में, ये होगा ही नहीं। तो हमारा मन बैकएंड पे हमें समझाने की कोशिश करता है कि यार सुन, वो वाला रास्ता ले ले, opt आउट कर ले, opt आउट कर ले, opt आउट कर ले अंदर से। But you have to strong, you have to be strong, you have to be strong here and you can not actually, you can not actually take that रास्ता। तो अभी तक अगर आप रेडी थे इस अटेम्प्ट को देने के लिए, तो ये opt out option should not change your decision, should not change your decision. Give your hundred percent. And मेरा कहना है, देखो बेटा जी, opt आउट देने से, opt आउट करने से होगा क्या? Opt आउट करने से बस इतना सा होगा कि ये जो आपकी एग्जामिनेशन फीस है ये नेक्स्ट बार एडजस्ट हो जाएगी, इतनी सी बात है। तो मैं अगर कहता हूँ कि फिर भी चाहिए तो दिसंबर एग्जामिनेशन दे के आइए, दे के आइए hundred percent. I hope you are understanding. And again, अगर आपके घर में ऐसा कुछ है, बड़े बूढ़े हैं, आप उनके साथ में रहते हैं, आपको वो डर है कि उनको कहीं हो जाएँगे रिस्क, एंड आप स्किप करें, it's fine, it's fine, that's fair something, I respect you for that decision, it's fine, it's fine. But अगर आप डेली घूम फिर रहे हैं, रेस्टोरेंट्स में जा रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, कोविड के बिल्कुल चीज़ों से आपको उस मामले में कोई डर नहीं है, और आप कहते हो एग्जाम देते टाइम कि नहीं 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 मुझे opt आउट करना है, तो आप गलत हैं, तो आप गलत हैं। So I hope I am just trying to convey you the message very clearly and straight, and I don't want any student of mine take a wrong decision, take a rough decision. I hope I am clear, ठीक है। And it is of course practically impossible for me to talk to everyone and convince you people, but यहाँ पे मैं through message I am communicating it to everyone. Trust me on this note, miracles happen every single day.
तो बस खुद पे भरोसा रखिए और जी जान लगा के एग्जाम की तैयारी करिए, कोई opt आउट करने की आपने आवश्यकता नहीं है। अगर, अगर अभी तक आप एग्जाम देने के लिए सेट थे, अभी तक आपकी मानसिकता एकदम सही थी कि आपको एग्जाम देकर आना है, तो उसी मानसिकता से एग्जाम की तैयारी करिए and just give your best. Trust me, trust me, trust me, बहुत बेहतरीन तरीके से आप पास हो जाएंगे, अगले स्टेज में पहुंच जाएंगे। और अगर कोई व्यक्ति एक ग्रुप दे रहा है, दो ग्रुप दे रहा था, तो ऐसा आप सोचेंगे ना कि जून तक मैं प्रिपरेशन करके तीनों ग्रुप दे दूंगा। अरे जून में भी आपको यही लगेगा कि यार मेरी तीनों ग्रुप की तो प्रिपरेशन अच्छी नहीं हुई है, एक काम करता हूं मैं दो दे देता हूं, एक दे देता हूं, सो that वापस आप उसी विशियस सर्कल में आएंगे। So just give your best, give your best and go ahead. Okay people, so I hope you are understanding my message. Do not, do not, do not unnecessarily, uh, miscommunicate the message. मेरा कहना बड़ा क्लियर है कि अगर किसी बच्चे को कोविड के कारण opt आउट करना है वो बिल्कुल कर सकता है, लेकिन just because of short of preparation अगर आप opt आउट करने का सोच रहे हैं तो don't do it, don't do it. Okay, just take care of yourself, do your best, do your best, do your best. And this is a small message from my side, and all the best for your examination. Just believe in yourself, मस्ती से जाओ और एग्जाम फोड़ कराओ। Okay, that will be all from my end. Thank you so much people, all the best.